लास्ट वीडियो में जब हमने बात की थी पंद्रह हज़ार के अंदर आने वाले पांच सबसे बेस्ट tablet के बारे में, तो वहां पर इश्यू ये आ रहा था कि वहां पर परफॉर्मेंस आपको अच्छी तरह से देखने को नहीं मिल रही थी। वहां पर डिसेंट ही परफॉर्मेंस मिल रही थी उन टैब्स में। बट आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं तीस हज़ार के बजट के अंदर आने वाले पाँच सबसे बेस्ट टैबलेट्स के बारे में। अब यहाँ पर परफॉर्मेंस तो आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिलने वाली है, साथ में कुछ ऐसे टैब भी होने वाले हैं जो कि स्पेशली गेमिंग के लिए रिकमेंडेड होते हैं। तो चलिए फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं, टाइम वेस्ट नहीं करते। सो लेट्स बिगिन. सो यहाँ पर सबसे पहले हम टॉप थ्री टैब्स के बारे में जान लेते हैं, क्योंकि मुझे पता है ना मेरी ऑडियंस कैसी है, वो पूरा वीडियो कभी देखते ही नहीं है। तो सबसे पहले कम से कम आपको टॉप थ्री के बारे में तो पता होना चाहिए। तो यहाँ पर यदि बात करें टॉप थ्री टैब्स के बारे में, तो नंबर तीन पर आपको देखने को मिलता है रेडमी की तरफ से आने वाला Redmi pad। इसका जो बेस वेरिएंट आता है चार जी बी एक सौ अट्ठाईस जी बी वाला, उसकी प्राइस करीबन अठारह हज़ार रुपये के अराउंड रहती है। एंड यहाँ पर मैं इसके स्पेक्स नहीं बताने वाला, बल्कि मैं आपको इसके कुछ पॉजिटिव पॉइंट्स एंड कुछ नेगेटिव पॉइंट्स को कंपेयर करने वाला हूँ, ताकि आप इजीली डिसाइड कर सके कि आपके लिए टैब अच्छा है या फिर नहीं है, ये इजीली आप डिसाइड कर सके। तो सबसे पहले इसके पॉजिटिव पॉइंट्स की बात करते हैं। यहाँ पर आपको 10.6 इंच की 2K डिस्प्ले का सपोर्ट देखने को मिल जाता है विद 90 हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट के साथ, यानी आपको जो व्यूइंग एंगल है, व्यूइंग एक्सपीरियंस है, वो तो काफ़ी अच्छा होने वाला है। साथ में आपको जो फीलिंग है, जो स्मूथनेस है डिस्प्ले की, वो भी काफ़ी अच्छी खासी मिल जाती है। परफॉर्मेंस की यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर आपको हीलियो जी नाइनटी नाइन प्रोसेसर देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी कैपेबल प्रोसेसर है। अब बेसिकली बताऊँ ना, ये प्रोसेसर काफ़ी अच्छा खासा प्रोसेसर है, इस पर आप काफ़ी अच्छी खासी गेमिंग कर पाओगे। इसके यदि बेंचमार्क की बात करें तो यहाँ पर आपको तीन लाख उन्नीस हज़ार के अराउंड इसके एंटूटू बेंचमार्क निकल के आते हैं, जो काफ़ी अच्छे बेंचमार्क है। बट स्टिल यदि आप प्रोफेशनल लेवल की गेमिंग के बारे में सोच रहे हो तो आगे आने वाले दो टैब इजिली आप चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ पर यदि इसके एक और पॉजिटिव पॉइंट की बात करें तो यहाँ पर आपको फ्रंट में गोरिल्ला ग्लास का सपोर्ट मिल जाता है एंड बॉडी की बात करें तो यहाँ पर आपको एल्यूमिनियम फ्रेम देखने को मिल जाती है, यानी आपका जो टैब है वो काफ़ी लाइट वेट होने वाला है एंड ऑब्वियसली आपको वो हाथ में जो फीलिंग आएगी टैब की, भाई वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी होने वाली है। देन यहाँ पर आपको एक और प्लस पॉइंट देखने को मिल जाता है कि यहाँ पर आपको क्वाड स्टीरियो स्पीकर का सपोर्ट देखने को मिल जाता है विद डोल्बी एटमोस के सपोर्ट के साथ। देन अभी जिसके कुछ नेगेटिव पॉइंट्स की बात करना है तो यहाँ पर आपको 3.5 mm के जैक का सपोर्ट देखने को नहीं मिलता, जो कि इसका काफ़ी बड़ा एक नेगेटिव पॉइंट है कि यदि आप गेमिंग वगैरह करना चाहते हो तो वहाँ पर आपको काफ़ी सारे इश्यू हो सकते हैं। एंड एक और नेगेटिव पॉइंट ये भी है कि ये टैब आपको अच्छी खासी गेमिंग करवा सकता है, बट प्रोफेशनल लेवल की गेमिंग के लिए ये रिकमेंड नहीं होता, क्योंकि जी नाइनटी नाइन एक डिसेंट सा प्रोसेसर है जो कि आपके बेसिक गेमिंग करवा सकता है, बट यदि आप इसे एडवांस लेवल पर लेके जाना चाहते हैं तो वहाँ पर इजीली यहाँ पर आपको लैग वगैरह या फिर हीटिंग वगैरह का इशू देखने को मिल जाते हैं। सो गाइस यदि ओवरऑल देखें ना तो काफ़ी अच्छा टैब है, आपको काफ़ी अच्छे स्पेक्स प्रोवाइड कराता है, बट स्टिल यदि आपको एडवांस लेवल की काफ़ी हाई लेवल की गेमिंग करनी है तो आगे आने वाले दो टैब इजिली आप चेकआउट कर सकते हैं। सो गाइस फाइनली यदि हम बात करें हमारी लिस्ट के नंबर टू पर आने वाले टैब्स के बारे में, तो यहाँ पर आपको देखने को मिलता है एम आई की तरफ से आने वाला mi pad 5। इसका जो छह जी बी दो सौ छप्पन जी बी वाला वेरिएंट आता है वो ईजिली आपको अट्ठाईस उनतीस हज़ार के अराउंड देखने को मिल जाता है। एंड ये एक प्रोफेशनल गेमिंग टैब होने वाला है, काफ़ी अच्छे स्पेक्स मिल जाते हैं। एंड स्पेशली बताऊँ तो गेमिंग के लिए भाई यहाँ पर आपको परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी मिल जाती है। एंड यदि आपको इस पर गेमिंग करनी है तो भाई आपको ये परचेज करना पड़ेगा। एंड यदि आपको परचेज करना है तो भाई नीचे आपको अमेजोन के लिंक मिल जाएगी, सभी प्रोडक्ट की मिल जाएगी जो मैं यहाँ पर आपको बता रहा हूँ, सभी की लिंक मिल जाएगी। एंड यदि आप उससे परचेज करते हो लिंक से तो भाई आपके भाई के चैनल को भी काफ़ी बड़ा सपोर्ट मिलेगा, तो प्लीज़ लिंक से परचेज कीजिएगा। अब इसके बारे में कुछ बात करते हैं, इसके कुछ पॉजिटिव पॉइंट्स की बात करते हैं, इसके कुछ नेगेटिव पॉइंट्स की बात करते हैं। डिस्प्ले की यहाँ पर यदि हम बात करें तो यहाँ पर आपको 11 इंच की काफ़ी बड़ी डिस्प्ले देखने को मिलती है, जो कि एक आईपीएस एलसीडी पैनल होने वाला है। 2.5 के प्लस का यहाँ पर आपको रेजोल्यूशन देखने को मिल जाता है, यानी जो एक्सपीरियंस आपका डिस्प्ले को देखने का, आपको जो मल्टीमीडिया कंज्यूम करने का, फिर गेमिंग का, भाई वो काफ़ी कमाल का होने वाला है। कलर वगैरह काफ़ी अच्छे मिल जाते हैं। साथ में यहाँ पर आपको 120 हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट मिल जाती है, यानी ये वाला जो टैब है वो गेमिंग में आपको काफ़ी स्मूथ एक्सपीरियंस प्रोवाइड कराने वाला है, एकदम पूरा मक्खन की तरह चलने वाला है। यहाँ पर यदि इसके प्रोसेसर की बात करें तो यहाँ पर आपको स्नैपड्रैगन का 860 प्रोसेसर मिल जाता है, जो काफ़ी अच्छा खासा प्रोसेसर है। यदि गेमिंग के लिए स्पेशली बात करें तो भाई काफी अच्छी परफॉर्मेंस आपको निकाल के इजीली दे देता है। एंटुतु बेंचमार्क की बात करें ना तो यहाँ पर पांच लाख पचपन हजार के अराउंड यहाँ पर आपको एंटुतु बेंचमार्क इस टैब के देखने को मिल जाते हैं, जो कि काफी कमाल के बेंचमार्क है। एंड गाइस यदि आपको एक गेमिंग के लिए एक टैब चाहिए तो भाई ये वाला टैब मेरी तरफ से आपको हाईली रिकमेंडेड है। बिल्ड की यहाँ पर बात करें तो आपको यहाँ पर ग्लास फ्रंट देखने को मिल जाता है एंड एल्यूमिनियम फ्रेम के साथ ही आपको डिवाइस देखने को मिल जाता है। एक और पॉजिटिव पॉइंट की बात करें तो यहाँ पर आपको एस पेन का सपोर्ट मिल जाता है। वैसे बॉक्स में आपको एस पेन नहीं मिलता, बट एम आई का जो एस पेन आता है वो इजिली यहाँ पर आप यूज कर पाएंगे। एंड then यहाँ पर यदि इसकी नेगेटिव पॉइंट्स की बात करें ना तो ज्यादा कुछ नेगेटिव पॉइंट्स आपको देखने को मिलते नहीं, क्योंकि डिस्प्ले काफी कमाल की है, परफॉर्मेंस काफी कमाल की है एंड जो आपका बिल्ड क्वालिटी है वो भी काफी अच्छी खासी है। बट एक नेगेटिव पॉइंट यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है कि यहाँ पर आपको 3.5 mm के जैक का सपोर्ट देखने को नहीं मिलता, जो मुझे थोड़ा सा ऑकवर्ड लगा क्योंकि यहाँ पर उन्हें देना चाहिए था। बट स्टिल आप जो यहाँ पर आपको टाइप सी का पोर्ट मिलता है उसके थ्रू आप ऑडियो आउटपुट ले सकते हैं। सो ओवरऑल देखें ना तो भाई ये वाला टैब काफी कमाल का टैब है। इस ओवरऑल स्पेक्स देखें ना तो भाई हमारे नंबर वन पर टैब आने वाला है ना, उससे भी बेटर आपको यहाँ पे स्पेक्स मिल जाते हैं, क्योंकि नंबर वन वाला टैब है ना वो ऐप परफॉर्मेंस में इसको इजिली बीट कर देता है। बट स्पेक्स के तौर पर देखें ना तो भाई ये वाला टैब काफी कमाल के स्पेक्स आपको प्रोवाइड करा देता है। तो यदि आपको सारे स्पेक्स अच्छे चाहिए तो मेरे अकॉर्डिंग ये वाला टैब आपके लिए परफेक्ट चॉइस हो सकता है। सो गाइस फाइनली यदि हम बात करें हमारी लिस्ट के नंबर वन पर आने वाले टैब के बारे में, यानी तीस हजार के बजट के अंदर आने वाले सबसे बेस्ट टैब के बारे में, तो यहाँ पर कोई टैब आपको देखने को नहीं मिलता, बल्कि एक आईपैड मिलता है जो कि है ipad 9 जनरेशन। अब यहाँ पर मैं आपको फिर से एक बात बोल देता हूँ कि ये वाला सिर्फ आईपैड आपको तभी परचेज करना है जब भी आपकी प्रायोरिटी परफॉर्मेंस को लेकर हो। यदि आपको सारे स्पेक्स अच्छे चाहिए तो मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ कि जो Redmi का पैड 5 है वो आपके लिए बेस्ट चॉइस हो सकता है। बट यदि आपको परफॉर्मेंस बेस्ट चाहिए तो भाई ipad 9 जनरेशन आपके लिए बेस्ट चॉइस होने वाला है। अब वो क्यों? क्योंकि स्पेक्स काफ़ी कमाल के परफॉर्मेंस को लेकर भाई यहाँ पर आपको काफ़ी बीस्ट परफॉर्मेंस देखने को मिलने वाली है। तो चलिए अब इसके कुछ पॉजिटिव पॉइंट्स की बात करें। सबसे पहले पॉजिटिव पॉइंट जो आता है इसका, यहाँ पर आपको ए थर्टीन बायोनिक चिपसेट मिल जाता है, जो परफॉर्मेंस के मामले में आपको बीस्ट परफॉर्मेंस निकाल के देता है। यदि हम बेंचमार्क की बात करें तो छः लाख पंद्रह हज़ार के राउंड इसके बेंचमार्क आते हैं, जो कि यदि गेमिंग की भी बात करें ना भाई हर एक गेम ईजिली आप इस पर चला पाएंगे। एंड साथ ही में आपको काफ़ी अच्छे एफ पी एस ये वाला प्रोसेसर आपको निकाल के देने वाला है। सो ये बात तो मैं आपको ऑलरेडी भी बता चुका हूँ कि यदि आपको परफॉर्मेंस के लिए चाहिए तो भाई ये डिवाइस आपके लिए बेस्ट होने वाला है। एंड यहाँ पर यदि बिल्ड क्वालिटी की बात करना तो यहाँ पर आपको पूरा का पूरा एल्यूमिनियम बिल्ड देखने को मिल जाता है। एंड इसकी वजह से आपको जो इसका इन हैंड फील है वो भी काफी अच्छा खासा आने वाला है। एंड इन सभी के अलावा भी आपको यहाँ पर दो पॉजिटिव पॉइंट और देखने को मिल जाता है। सबसे पहले आपको यहाँ पर थ्री पॉइंट फाइव एम एम का जैक मिल जाता है, जो कि बाकी काफी सारे टैब्स में देखने को नहीं मिल रहा था, बट स्टिल यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है, जो कि काफी अच्छी बात है। एंड दूसरा पॉजिटिव पॉइंट कि यहाँ पर आपको फिंगरप्रिंट सेंसर का सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। अब यहाँ पर यदि इसके कुछ नेगेटिव पॉइंट्स की बात करें तो यहाँ पर आपको एस पेन का सपोर्ट मिल जाता है, यानी एप्पल पेंसिल का सपोर्ट मिल जाता है, बट यहाँ पर आप इसमें सिर्फ फर्स्ट जनरेशन वाली पेंसिल ही यूज कर पाएंगे। यदि आपके पास उसके बाद की पेंसिल है तो वो यहाँ पर आप काम में नहीं ले पाएंगे, जो कि मुझे यहाँ पर एक ड्रॉबैक इसका देखने को मिला। दूसरा जो नेगेटिव पॉइंट मेरे को यहाँ पर देखने को मिला कि इसका जो तीस हजार रुपये का वेरिएंट आता है ना, उसमें आपको सिक्सटी फोर जीबी का स्टोरेज मिलता है। अब स्टिल तीन जीबी रैम मिलती है, बट एप्पल की तीन जीबी रैम काफ़ी अच्छी खासी होती है, क्योंकि यहाँ पर रैम मैनेजमेंट आपको काफ़ी अच्छा मिल जाता है। बट सिक्सटी फोर जीबी का स्टोरेज मुझे वो थोड़ा सा कम देखने को मिल जाता है। यदि आप इसमें दो तीन गेम इंस्टॉल कर लेते हैं तो स्टोरेज को लेकर यहाँ पर आपको इश्यू होने वाला है। यहाँ पर यदि एक और नेगेटिव पॉइंट की बात करें तो पहले वाले जनरेशन में एक इश्यू आ रहा था कि वहाँ पर आपको जो इसका ग्लास होता है एंड जो इसकी डिस्प्ले होती है ना, उनके बीच में आपको हल्का सा स्पेस देखने को मिल रहा था, जो कि मैंने पर्सनली चेकआउट किया था, बट मेरे को पता नहीं कि नाइन जनरेशन में वो है या नहीं है, क्योंकि मैंने पर्सनली नाइन जनरेशन वाला चेकआउट पर्सनली नहीं किया है, उसका रिव्यू वगैरह भी नहीं किया है, तो वो मुझे नहीं पता। तो यदि आप परचेज करना चाहते हो उसे तो प्लीज़ वो चेकआउट कर लेना कि यहाँ पर भी आपको वो इश्यू देखने को मिल रहा है या फिर वो सोल्व हो गया है, क्योंकि वो थोड़ा सा वियर्ड लगता है। बट गाइस यहाँ पर यदि इसको ओवरऑल देखें ना तो भाई स्पेक्स काफ़ी कमाल के एंड भाई परफॉर्मेंस तो बीस्ट लेवल की मिल जाती है। तो यदि आपका बजट तीस हज़ार रुपये एंड आपको गेमिंग के लिए डिवाइस चाहिए स्पेशली, तो भाई ये डिवाइस काफ़ी अच्छा डिवाइस है। एक इश्यू ये आ सकता है कि यहाँ पर आपको आउट ऑफ स्टॉक देखने को मिल सकता है, बट स्टिल मैं आपको लिंक तो डाल ही दूंगा नीचे अमेजोन की, वहाँ पर आप एक बार जाके चेकआउट कर लेना कि यदि आपके लिंक में मिल रहा है या नहीं मिल रहा। यदि आपको नहीं मिल रहा तो आप इसके एप्पल स्टोर से भी चेकआउट कर सकते हैं एंड एप्पल की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ पर भी आपको ईजिली मिल जाता है। अब यहाँ पर यदि हम बचे हुए दो टैब्स की बात करें तो दोनों ही टैब में आपको अलग अलग एडवांटेज देखने को मिल जाते हैं। पहला जो हमारा टैब आता है वो आता है गैलेक्सी की तरफ से आने वाला Galaxy tab S six lite. दूसरा जो टैब आता है वो आता है रियलमी की तरफ से आने वाला Realme pad x। अब ये दोनों टैब आपको कुछ अलग एडवांटेज के साथ देखने को मिल जाते हैं। जैसे कि गैलेक्सी वाले की बात करें तो वहां पर आपको बॉक्स के अंदर एस पेन तक का सपोर्ट मिल जाता है, बॉक्स के अंदर आपको एस पेन मिल जाता है। तो यदि आपको एक एस पेन के साथ डिवाइस चाहिए, आपको टैब चाहिए, तो भाई ये वाला टैब काफ़ी अच्छा चॉइस हो सकता है। देन यदि हम बात करें रियलमी वाले पैड एक्स की, तो भाई वहाँ पर आपको फाइव जी का सपोर्ट मिल जाता है एंड काफ़ी अच्छे आपको स्पेक्स मिल जाते हैं। तो यदि आपको फाइव जी का सपोर्ट के साथ कोई टैब चाहिए तो भाई वो वाला टैब आप इजीली परचेज कर सकते हैं।
स्पेक्स की बात करें, दोनों के स्पेक्स आपको स्क्रीन पर देखने को मिल रहे होंगे, दोनों में काफ़ी अच्छे स्पेक्स आपको प्रोवाइड कराए जाते हैं। सो गाइस ये पांच टैब थे जो कि ईजिली आपको तीस हज़ार के अंदर बेस्ट वैल्यू प्रोवाइड कराते हैं। एंड यदि आपको कोई भी परचेज करना है तो भाई प्लीज़ लिंक से परचेज करना, सभी की लिंक आपको अमेजोन के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। एंड यदि आपको वीडियो पसंद आया तो भाई चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी नहीं भूलना है, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना। एंड मिलते हैं अगले किसी वीडियो में अगले किसी टेक या टेक न्यूज़ के साथ, तब तक के लिए पीस आउट।